हेलो फ्रेंड्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है TRUE REPAIR में। सो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है बहुत ही नॉलेजेबल है, सो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप सीख सकते हो अगर आपका mobile का टच टूट गया है और उसका डिस्प्ले अच्छा है तो किस तरह से उसको फ्रेम से निकाल के सेपरेट करना है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने सैंपल के लिए ले लिया है Redmi Note 4 का फोल्डर। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमने पहले से इसको पूरा खोल के रखा है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो और जो मेन पॉइंट है वो हम फटाफट से आपको दिखा सके, ठीक है। तो इस तरह से हमने इसको खोल लिया है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जो आपका जो टच है सामने की ओर वो इस तरह से अगर टूटा हुआ है तो आप इसको सेलो टेप लगा दीजिए, इस तरह से टेप लगा दीजिए। तो इससे क्या होगा, जो कांच का टुकड़ा है वो निकल के नहीं आएगा और ये एकदम समान रहेगा इसका सरफेस। तो आप separator machine में जब इसको बिठाओगे तो ये आराम से इसमें बैठ जाएगा और ये हिलेगा भी नहीं, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो ये separator machine, और ये जो आप देख रहे हो ये है एक आयरन वायर जिसकी मदद से हम इसको सेपरेट करेंगे। तो separator machine के साथ आपको ये होना ज़रूरी है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो ये हमारा separator machine है जो कि हमने पहले से गर्म करके रखा हुआ है। तो ये लगभग 115 डिग्री तक गर्म हो चुका है। तो एक्चुअली में दोस्तों मैंने पहले से इसको ऑन करके रखा हुआ है तो इतना गर्म हुआ है। तो आपको लगभग वन, वन ज़ीरो फाइव या वन टेन तक रखना है, उससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, जो ये फोल्डर है इसको जो separator machine है उसके ऊपर रख देंगे। तो इससे क्या होगा, ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा और हमको फोल्डर निकलने में आसानी होगी, क्योंकि ये जो फोल्डर है ऊपर का कांच टच जो है पूरी तरीके से टूट चुका है, तो इसको निकालने में थोड़ा सा दिक्कत है, ठीक है। तो इस तरह से गर्म करोगे तो अंदर का गम छोड़ देगा तो फटाफट से निकल जाएगा। तो किस तरह से खोलना है दोस्तों एकदम ध्यान से वीडियो को देखिएगा, ठीक है। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आने पर एक लाइक भी कर देना। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे ये गर्म हो चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, स्टील ओपनर ले लेंगे। तो स्टील ओपनर की मदद से इसको थोड़ा सा उठाएंगे। तो कुछ इस तरह से इसको थोड़ा सा उठाइए, एक कोने से इसको थोड़ा सा उठाइए, जहाँ से कम टूटा हुआ है वहाँ से आप इसको थोड़ा सा उठाइए ताकि हमें डिस्प्ले, नीचे का डिस्प्ले जो है उसको वो दिख जाए। उसके बाद दोस्तों ये जो प्लास्टिक का टुकड़ा है ये आपको six D eleven D temper के पैकेट में मिल जाएगा, तो ये आपको ख़रीदना नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये एकदम फ्लेक्सिबल और पतला होता है तो ये अंदर घुस जाता है। तो कुछ इस तरह से इसको इन कीजिए डिस्प्ले के नीचे से और एकदम धीरे से इसको राउंडली इस तरह से घुमाइए तो ये फोल्डर आराम से निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को एक बार ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही बढ़िया है ये। तो कुछ इस तरह से आपको फोल्डर को रिमूव करना है, ठीक है। तो हमने थोड़ा सा गर्म किया हुआ था इसलिए जो अंदर का गम है ये थोड़ा सा छोड़ दिया है। तो फटाफट से इसको इस तरह से निकाल पाओगे आप बिना तोड़े डिस्प्ले को। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो कितना बढ़िया तरीके से ये निकल के आ चुका है, एकदम भी ख़राब नहीं हुआ है डिस्प्ले। तो कुछ इस तरह से दोस्तों आप इसको निकाल पाओगे, कोई भी फोल्डर डिस्प्ले हो, ग्लास वाला हो या टच वाला हो, तो कुछ इस तरह से आप इसको निकाल पाओगे। एकदम टूट गया हो इसका ग्लास तो भी आप बहुत ही बढ़िया तरीके से निकाल पाओगे। ठीक इसी को फॉलो करना है, कुछ इस तरह से आपको इसको निकालना है, ठीक है। तो इसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, इसको separator machine में रख देंगे और वैक्यूम को ऑन कर देंगे ताकि हम इसको सेपरेट कर पाए, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, separator machine जो है उसका नीचे का सरफेस एकदम प्लेन नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों मैं वीडियो कर रहा हूँ तो इसका नीचे का सरफेस थोड़ा सा प्लेन है, थोड़ा सा हिल हिल सकता है, ठीक है। तो आप जहाँ पे इसको सेपरेट कीजिएगा वहाँ पे ये सर नीचे का सरफेस प्लेन नहीं होना चाहिए ताकि ये separator machine ना हिले, ठीक है। तो एकदम स्टेबल होना चाहिए। तो मैं आपको इसको करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जो ये आयरन वायर है उसको हम ले लेंगे। तो उसकी मदद से दोस्तों क्या करेंगे, एकदम ऊपर की ओर से इसको काटेंगे। तो दोस्तों आयरन वायर को हम क्या करेंगे, एकदम ऊपर की ओर रखेंगे, जहाँ पे डिस्प्ले का स्टार्टिंग होता है वहाँ पे रखेंगे, एकदम नीचे की ओर इसको प्रेशर रखना है वायर का, ठीक है। तो वायर का प्रेशर आप ऊपर की ओर मत रखिए, एकदम नीचे की ओर आपका प्रेशर रहना चाहिए, ठीक है। तो कुछ इस तरह से इसको एकदम धीरे धीरे से इसको काटते रहिए। तो देखिए एकदम आसानी से ये निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो कितना बढ़िया तरीके से निकल के आ चुका है। और इसका जो OCA है वो 90% टच में रह गया है। तो कुछ इस तरह से आप इसको निकाल पाओगे। तो उसके बाद आपको जो glue होता है वो डिस्प्ले से उठाने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो हर एक फोल्डर में ऐसा नहीं होता, कुछ कुछ में डिस्प्ले में लगा रहता है OCA glue, तो उसको आपको कॉटन के कपड़े से उठाना पड़ता है, या तो आपको एक मशीन आता है जो glue रिमूवर है, वो आप नीचे देख रहे हो कोने में येलो कलर का, तो इस चीज़ पे, इस चीज़ से अभी आप उठा सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आपको इसको सेपरेट करना है, तो एकदम ईजिली करना है। हाथ, हाथ का जो प्रेशर है, वायर का प्रेशर है, वो टच के ऊपर रखना है, ना कि डिस्प्ले के ऊपर, ठीक है। तो टच के ऊपर आपका नीचे की ओर इसको प्रेशर रखना है, तो देखिएगा कितना बढ़िया तरीके से निकल के आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, जो फाल्कॉन स्प्रे आता है उसकी मदद से हम इसको क्लीन कर लेंगे। तो नॉर्मली जो स्प्रे आता है दोस्तों उस, उससे तो अच्छा तरीके से जो साफ़ नहीं होता ये, तो फाल्कॉन का जो स्प्रे है उससे बहुत ही अच्छे तरीके से क्लीन हो जाता है, ठीक। कुछ इस तरह से इसको क्लीन करना है, ठीक। इसको क्लीन करने के बाद आप चाहे तो इसको OCA कर सकते हो, OCA करके आप टच लगा के इसको फोल्डर बना सकते हो, या तो मैंने अपने वीडियो में दिखाया हुआ है किस तरह से करना है, फोल्डर बनाना है बिना OCA के, तो उसमें थोड़ा खर्चा खर्चा कम आएगा, तो उसको भी आप ट्राई कर सकते हो। अगर आप चाहे तो OCA लगा के भी इसको फोल्डर बना सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों ये उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, वंदे मातरम।